हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे क्लास थर्ड की Worksheet No 106, जो कि 9 नवंबर 2021 की WORKSHEET है और आज का सब्जेक्ट है बच्चों मैथ Mathematics यानी कि गणित। सबसे पहले आप यहाँ अपना नाम लिखेंगे और यहाँ आप अपनी टीचर का नाम लिखेंगे। तो चलिए इस WORKSHEET को हम स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है चित्र पहेली, जिसमें हमें चित्र एक और चित्र दो इस तरीके से दो चित्र दे रखे हैं। दोनों चित्रों को हमें ध्यान से देखना है और इन दोनों ही चित्रों में कुछ छोटी-छोटी सी मिस्टेक्स कर रखी हैं, गलतियां हैं, उनको हमें ढूंढना है, यानी कि दोनों ही चित्र में कुछ अंतर हैं। तो देखो पहला अंतर क्या है कि हम देखेंगे ये जो भालू बना हुआ है इसके दोनों साइड यहाँ पे कुछ भी नहीं बना है, जबकि यहाँ पे देखो डिज़ाइन गोला बना हुआ है दोनों ही साइड। ये हो गया पहला अंतर। दूसरा आप देखेंगे कि ये जो बिल्ली है इसके कान में यहाँ पे कुछ भी नहीं बना है, जबकि इस, इधर हम देखेंगे कि कान के अंदर कुछ डिज़ाइन बना हुआ है। ये है दूसरा अंतर। इसके बाद देखेंगे जो टेबल है इसमें कुछ भी डिज़ाइन नहीं बना है, जबकि यहाँ पे देखो ये दो डिज़ाइन बने हुए हैं। तो ये हो गया तीसरा अंतर। इसके अलावा एक अंतर और है, और वो क्या अंतर है, यहाँ पे देखो इसने टाई पहन रखी है, जबकि यहाँ पे टाई नहीं पहनी हुई है। तो ये टोटल है चार अंतर जो आप अपनी कॉपी में लिखेंगे। ठीक है बच्चों, चलो दूसरा प्रश्न देखते हैं। टॉपिक है नाप डंडी के हिस्से। प्यारे बच्चों, पिछली WORKSHEET में हमने आपसे एक प्रश्न पूछा था कि क्या दूरी नापने में आपकी और आपके जोड़ीदार की उंगलियों की संख्या बराबर आई थी। आपने यह पाया होगा कि पैर की तरह उंगलियों से नापने पर भी सबका नाप अलग-अलग आता है। कोई एक ही चीज़ को अगर आप खुद अपने हाथों से नापेंगे या आपके भाई-बहन अपने हाथों से नापेंगे या फिर मम्मी पापा नापेंगे, सबका जो नाप है वो अलग-अलग आता है। तो बताइए हम ऐसा क्या करें कि नाप डंडी से छोटी चीज़ों को भी नाप सकें और सभी के द्वारा नापे जाने पर ऐसी वस्तुओं का नाप भी एक जैसा आए। तो ऐसा हम क्या करें कि जिससे सभी के लिए अ, जो भी इंसान इस चीज़ को नापे उसके लिए वो बराबर आए। तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, चलो आगे देखते हैं। इसके लिए आज आपको सबसे पहले नाप डंडी में 10 बराबर हिस्से करने हैं, जैसा कि चित्र में दिखाया गया है।
इस तरीके से एक नापडंडी लेंगे और उसमें दस हिस्से कर देंगे, ठीक है? इस काम के लिए आप किसी बड़े सदस्य की मदद ले सकते हैं। आपको याद होगा, हमने आपकी गणित की किताब की चौड़ाई को नापा था, जिसका नाप आया था दो नापडंडी से ज़्यादा। आपने भी घर पे ये चीज़ करी होगी, नापडंडी बनाई होगी और उससे आपकी गणित की किताब की लंबाई और चौड़ाई दोनों नापी होगी। आज वाली नापडंडी का इस्तेमाल करके हमने आपकी गणित की किताब की चौड़ाई को फिर से नापा है, जिसका माप आया है दो नापडंडी और एक छोटा हिस्सा, यानी दो पूरी पूरी नापडंडी आ गई हैं और एक छोटा हिस्सा आया है इसका। ठीक है बच्चों, अब नीचे हमें कह रखा है कि आप भी निम्नलिखित वस्तुओं की लंबाई आज वाली नापडंडी से दोबारा नापिए और तालिका को पूरा कीजिए। सबसे पहले आपको नापना है किताब की चौड़ाई, तो इसकी नाप आई है दो नापडंडी से ज़्यादा, पहले इसकी माप आई थी और जो हमने अब मापडंडी बनाई है उससे आई है दो मापडंडी और एक छोटा हिस्सा, एक छोटा हिस्सा, ठीक है। यानी ये हो गया, ये इधर वाला है पहला हिस्सा, इसके बाद है दूसरा हिस्सा, फिर है तीसरा हिस्सा, ठीक है। उसके बाद हमें नापना है फ़ोन की लंबाई। आपके घर में जो भी फ़ोन है उसकी लंबाई आप पहले वाली मापडंडी से नापेंगे और यहाँ लिखेंगे, और अब की मापडंडी से नापेंगे और यहाँ पे लिखेंगे। उसके बाद है पेंसिल बॉक्स की लंबाई, सेम पहले वाली यहाँ लिखेंगे और अब वाली यहाँ लिखेंगे। उसके बाद आपकी जो स्कूल की डायरी है उसकी लंबाई भी नापनी है, पहले वाले का माप इधर लिखेंगे और अब वाले का माप यहाँ पे लिखेंगे। और उसके बाद आपके घर में जो भी चम्मच है उसकी लंबाई नापेंगे, पहले वाले से यहाँ लिखेंगे और अब वाली मापडंडी से नाप कर यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है। अब इनका मैं आंसर नहीं बताने वाली हूँ क्योंकि आप सभी के पास जो फ़ोन है उसकी लंबाई अलग अलग होंगी, आपके घर में जो चम्मच है उसकी लंबाई भी अलग होगी, ठीक है। और स्कूल डायरी आप लोगों के पास है, आप नाप सकते हैं, और पेंसिल बॉक्स की लंबाई भी आप लोग नापेंगे, ठीक है बच्चों। तो आपके पेरेंट्स के लिए यहाँ पे सुझाव है कि बच्चों से बातचीत कीजिए कि अगर किसी कारीगर को बहुत छोटी चीज़ नापनी होती हो तो वे कैसे नापते होंगे। तो आप अपने पेरेंट्स से ज़रूर पूछो कि कारीगर छोटी छोटी सी चीज़ों का नाप कैसे करते हैं। तो ये थी आज की हमारी गणित की WORKSHEET एंड आई होप बच्चों आप सभी को ये WORKSHEET बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो उसको ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.